स्पेशल टैलेंट यूनिट। न्यूयॉर्क के महंगे और पोश इलाके मैनहट्टन में पार्सन्स पार्सन्स के नाम से फैशन स्कूल है। ये एक हज़ार आठ सौ छियानवे में बना था और ये फैशन एंड डिज़ाइन में दुनिया में पहले नंबर पर आता है। आप इसे फैशन की दुनिया का हार्वर्ड ऑक्सफोर्ड कह सकते हैं। मुझे कल इस स्कूल का ओरिएंटेशन फंक्शन अटेंड करने का मौका मिला। फैशन की इस मास्टर क्लास में दुनिया भर से 21 स्टूडेंट्स हैं। ये सिर्फ 21 क्यों है? इसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह इसका मेरिट हाई होता है। सिर्फ वो तालिब इल्म क्वालिफाई करते हैं जिनका सी जी पी ए चार में से चार होता है और ये वो तालिब इल्म होते हैं जो ग्रेजुएशन में डिज़ाइन और फैशन में मुसलसल पहली पोजीशन हासिल करते हैं। आप उसकी मिसाल यूँ ले लें, पाकिस्तान का सबसे बड़ा और पुराना आर्ट्स कॉलेज एन सी ए के नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स है। हर साल हज़ारों तालिब इल्म पूरे मुल्क से इसमें अप्लाई करते हैं। कॉलेज इन तालिब इल्मों का तहरीरी और अमली टेस्ट लेता है। मसलन एक बच्चा फ़ाइन आर्ट में दाखिला लेना चाहता है, इसे तहरीरी टेस्ट के साथ साथ कोई ऐसा आर्ट पीस भी बना कर देना पड़ेगा जिससे साबित हो सके इसमें वाकई आर्ट की सेंस मौजूद है। यूं कॉलेज सैकड़ों हज़ारों स्टूडेंट्स में से दस पंद्रह तालिब इल्मों को सिलेक्ट करता है और उसके बाद जो बच्चे मुसलसल चार साल हर सेमेस्टर में टॉप करते हैं उनका सी जी पी ए चार में से चार होगा। फैशन डिज़ाइनिंग का मेयार भी यही है, लिहाजा पार्सन्स की पहली शर्त ग्रेजुएशन में हाई रैंकिंग है और ये मुश्किल होती है। दूसरी वजह यह प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और उसकी फ़ीस, रहाइश और न्यूयॉर्क शहर के अखराजात बहुत ज़्यादा हैं। फैशन डिज़ाइनिंग का मटीरियल और मशीनरी भी बहुत महंगी होती है। चुनाचा पचानवे फ़ीसद तालिब इल्म सलाहियत, पोजीशन और हाई रैंक्स के बावजूद पार्सन्स की तालीम अफोर्ड नहीं कर पाते और इस वजह से उनकी मास्टर क्लास में पूरी दुनिया से बीस से पच्चीस तालिब इल्म आते हैं। मैं कल जब ओरिएंटेशन के लिए क्लास में गया तो मैं ये देखकर हैरान रह गया। इस क्लास में भारत के नौ तालिब इल्म थे, इनमें आठ बच्चियां और एक बच्चा था और इनमें से सात का ताल्लुक मिडिल और लोअर मिडिल क्लास से था और ये पहली मर्तबा अमरीका आए थे। चार बच्चियों ने ज़िंदगी में पहली बार भारत से बाहर कदम रखा था। सिर्फ एक बच्ची का ताल्लुक भारत की एलिट क्लास से था। इसका वालिद सनतकार था, जबकि बाकी तमाम उन घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं जो नस्लों से छप्पड़ फटने का इंतज़ार कर रहे हैं। ये बात मेरे लिए हैरान कुन थी। मैंने जब इन तालिब इल्मों से अपनी हैरत का इजहार किया तो मैं मज़ीद हैरान हो गया। इन तालिब इल्मों ने बताया, भारत में हुकूमत ने प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर एक इंडोमेंट फ़ंड बना रखा है। इसमें अरबों डॉलर्स पार्क हैं। गैर मामूली सलाहियत के हामिल तालिब इल्म अगर अपने शोबे के टॉप फाइव इंटरनेशनल कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेने में कामयाब हो जाते हैं तो उन्हें इस फंड से स्कॉलरशिप मिल जाता है। फैशन डिज़ाइनिंग और पार्सन्स भी इस फहरिस्त में शामिल है। हम सब ने जब पार्सन्स में दाखिला ले लिया तो हुकूमत।
ने हमें दो साल के लिए स्कॉलरशिप दे दिया। अब हमारी फ़ीस, रहाइश, खुराक और स्टडी का मटेरियल हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। हुकूमत ने यह फ़ंड बराह रास्त यूनिवर्सिटी में जमा करा दिया है और यूनिवर्सिटी अब हमारी प्रोग्रेस भी बराह रास्त हुकूमत को देगी। मुझे ये भी बताया इंडियन हुकूमत ने फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए अलग हायर एजुकेशन कमीशन बना रखा है। हमारे जैसे तालिब इल्मों को ये कमीशन डील करता है। हम भारतीय यूनिवर्सिटियों में पोजीशन लेने के बाद खुद को कमीशन में इनरोल करते हैं। कमीशन हमें दुनिया भर की यूनिवर्सिटियों के बारे में मालूमात देता है और टेस्ट और इंटरव्यूज़ में हमारी मदद करता है और हम अगर दाखिला ले लें तो फिर ये हमें अमरीका, यूरोप और जापान में रहने की ट्रेनिंग भी देता है। मुझे चेन्नई की एक बच्ची ने बताया, हमारा कारपोरेट सेक्टर भी हमारी मदद करता है। मैंने जब पार्सन्स में दाखिला लिया तो मुझे चेन्नई के एक ब्रांड ने जॉब दे दी। मैं अब उनकी दो हज़ार डॉलर की मुलाजिम हूँ। ये मुझे हर माह न्यूयॉर्क में हज़ार डॉलर देंगे और मेरा हज़ार डॉलर अमानतना अपने पास रख लेंगे। मैं दो साल बाद डिग्री मुकम्मल करके वापस जाऊंगी तो मैं पाँच साल इस कंपनी में मुलाजमत की पाबंद होंगी। मुझे अपने चौबीस हज़ार डॉलर्स भी मिल जाएंगे और साथ ही मेरी तनख्वाह भी शुरू हो जाएगी। ये सुनकर मुझे खुशी भी हुई और अफसोस भी। खुशी इसलिए हुई कि भारत किस तरह अपनी नई नस्ल को परवान चढ़ा रहा है। अब अगर अमरीका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, जापान हत्ता के मिडिल ईस्ट जाएं तो आपको तमाम छोटे बड़े दफ्तरों में भारतीय नज़र आते हैं। ये लोग यहाँ भारी तनख्वाहों पर काम करते हैं। इससे भारत को फॉरेन रिजर्व्स भी मिलते हैं और बैरून मुल्क उसके असर रसूख में भी इजाफा होता है। भारतीय शहरी अब अमरीका की सियासत, बैंकारी और कारपोरेट सेक्टर की पहली सफ़ में शामिल हो चुके हैं। भारत मिडिल ईस्ट के शाही ख़ानदान के करीब भी पहुंच चुका है और ये काम उसके तालिब इल्मों ने किया। भारतीय तालिब इल्म मुख्तलिफ शोबों में टॉप करते हैं, हुकूमत उन्हें स्कॉलरशिप देती है, ये बैरून मुल्क पहुँचते हैं, आला तालीम हासिल करते हैं, फर्स्ट वर्ल्ड में नौकरियां करते हैं, पैसा कमाते हैं और फिर उन मुल्कों में भारत की सिफारतकारी करते हैं, जबकि हम पूरी दुनिया में उन पर मजदूर भिजवाते हैं और ये वहाँ एक दूसरे के साथ दस्त व गिरेबान होते हैं, चोरी चकरी करते हैं, फराड करते हैं और मुल्क की बदनामी का बाइस बनते हैं। आज दुनिया के किसी भी कोने में कोई कश्ती या जहाज़ डूबता है या दहशतगर्दी की कोई वारदात होती है तो इसमें से कोई ना कोई पाकिस्तानी ज़रूर निकल आता है। सऊदी अरब और यूएई ने भी हमारे लिए वीज़े मुश्किल बल्कि नामुमकिन कर दिए हैं। इसकी वजह बहुत अफसोसनाक है। पाकिस्तान से हर माह सैकड़ों भिखारी सऊदी अरब और यूएई जाते हैं, उनकी सड़कों पर भीख मांगते हैं, लाखों रुपए जमा करके वापस आते हैं, खूब ऐश करते हैं और फिर दोबारा भीख का सीज़न लगाने के लिए जहाज़ पर बैठ जाते हैं। हमने ये मकरूह धंधा अब ईरान में भी शुरू कर दिया है। चुनांचे दुनिया भारत पर खुलती जा रही है, जबकि उसके दरवाजे हम पर बंद होते जा रहे हैं। आज भारत ने एजुकेशन डिप्लोमेसी के जरिए फर्स्ट वर्ल्ड में अपनी जड़ें मजबूत कर ली हैं। बरतानिया में उनका वजीर आजम तक बन गया और अमरीका में अब अगर कमला हैरिस सदर बन जाती हैं तो भारत सुपर पावर का पुर्जा बन जाएगा। लेकिन अफसोस हम इन छोटी छोटी और आम फहम सी हकीकतों से भी वाकिफ़ नहीं हैं। हम अगर सिर्फ दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटियों में दाखिला लेने वाले तालिब इल्मों को ही सपोर्ट करना शुरू कर दें तो खुद सोचें मुल्क का इमेज भी कहाँ से कहाँ।
पहुंच जाएगा और मुल्क के अंदर भी कितनी बेहतरी आ जाएगी। मैं यहाँ अरशद नदीम की मिसाल भी दूंगा। अरशद नदीम ने पेरिस ओलंपिक्स में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। हमने इसके बाद इस पर नवाजिशात की बारिश कर दी। इसे वज़ीर आज़म के खुसूसी तैयारे पर इस्लामाबाद लाया गया, स्टेट प्रोटोकॉल दिया गया। वज़ीर आज़म ने इसके साथ चौदह अगस्त को झंडा भी लहराया, इसे चारों सूबों में फिराया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ इसके गांव और घर गईं और इसे अब तक एक अरब रुपए के करीब इनामात भी दिए जा चुके हैं। ये इन सब का हकदार था और ये इसे मिलनी चाहिए थी, लेकिन सवाल ये है पेरिस ओलंपिक से पहले हमारा इसके साथ क्या रवैया था? हुकूमत ने इसे प्रोफेशनल जेवलिन तक लेकर नहीं दिया था। अब अरशद नदीम का घर और नीरज चोपड़ा का घर देखें, अरशद नदीम की प्रैक्टिस और सहूलियात देखें और नीरज चोपड़ा की सहूलतें और प्रैक्टिस का मेयार देखें, आपको दोनों कौमों में फ़र्क समझ आ जाएगा। भारतीय हुकूमत किसी भी फील्ड में, वो ख्वाह साइंस हो, फैशन हो, अदाकारी हो, बिजनेस हो या फिर स्पोर्ट्स हो, जो ख़ास हद को टच करने वाले तमाम लोगों को ऊन कर लेती है और फिर उसे पॉलिश करके सुपरस्टार बना देती है। जबकि हम अरशद नदीम को इज्जत और पैसा देने के लिए इसके गोल्ड मेडल का इंतज़ार करते हैं और उसका ये नतीजा निकलता है, हम चालीस साल बाद एक गोल्ड मेडल ले पाते हैं और इस पर भी इक्कीस तोपें चिल्लाते हैं, जबकि ये डूब मरने का मकाम है। हमने अब अरशद नदीम को एक अरब रुपए दे दिए। काश हम अगर इस शोबे पर पाँच साल पहले दस करोड़ रुपए खर्च कर देते तो आज हमारे पास अरशद नदीम जैसे दस बारह खिलाड़ी होते। लिहाजा मेरी दरख्वास्त है हुकूमत एक दो स्पेशल टैलेंट यूनिट बनाए, उनके लिए इंडोमेंट फंड बनाए और उसके बाद स्पोर्ट्स में अरशद नदीम जैसे नौजवानों और तालीम में अरफा करीम मरहुमा जैसे बच्चों को सपोर्ट दे, मुल्क इससे तरक्की करेगा। और दूसरी दरख्वास्त, अरशद नदीम को जहाज़ों पर घुमाकर इसका करियर तबाह ना करें, इसे जेवलिन की अकेडमी बनाकर दे दें ताकि ये अपने जैसे मजीद दस बीस नौजवान तैयार कर सके। हम इसे पहले महरूम रख कर मार रहे थे और अब उसे सल्यूट मार मार कर कत्ल कर रहे हैं। हम कल भी गलत थे और हम आज भी गलती कर रहे हैं।